सकाश देने की सेवा करने के लिए लगा मुक्तबन बहत के वेराग्य बनो आज का दिन विशे स्ने का दिन है अमरुत्विले से लेकर चारों और के बच्चे अपने दिल के स्ने को बाप ददा के अर्थ और रिपीत कर रहे थे सरो बच्चों के स्ने के मोतिया की मालाए बाप ददा के गले में पढ़ती जा रही थी आज के दिन एक तरफ स्ने के मोतियों की मालाए दुसरे तरफ मिठे मिठे उलोनों की मालाए भी थी लेकिन इस वर्ष उलनों में अंतर देखा पहले उलनने होते थे कि हमें भी साथ ले जाते हमने साकर पालना नहीं ली इस वर्ष मैजरीटी का उलना यह रहा कि अब बाप समान बन आपके पास पूँच जाए समान बनने का उमंग उस्सा मैजरिटी में अच्छा रहा समान बनने की इच्चा बहुत तीवर है बन जाए और आ जाए ये संकल पर रूर्यान में बहुत बच्चो का रहा बाप दादा भी यही बच्चो को कहते है समान भवव, संपन भव, संपूर न भव इसका साधन सदा के लिए बहुत सहज है सबसे सहज साधन है सदा सने के सागर में समा जाओ जैसे आज क्या दिन सने में समाए हुए थे और कुछ याद था सिवाए बाप ददा के और कुछ याद रहा उड़ते बेढ़ते सने में समाए रहे चलते फिरते क्या याद रहा ब्रह्मा बाप के चरित्र और चित्र चित्र भी सामने रहा और चरित्र भी समूर्ती में रहे सभी ने सने का अनुभव आज भी विशेश किया ना मेनत लगी सर्ज हो गया ना सने ऐसी शक्ति है जो सब कुछ भुला देती है नदे याद आती है नदे की दुनिया याद आती है सुने मेनत से छुड़ा देता है जहां मोबत होती है वहां मेनत नहीं होती है सुने सदा सहच बाब दादा का हाथ अपने उपर अनुबो कराता है सुने छत्रशया बन माया जिद बना देता है कितना भी बड़ी समश्या रुपी पाढ़ हो सुने पाढ़ को पानी जैसे हलका पना देती है तो सुने में रहना आता है ना आज रहकर देखाना कुछ याद रहा नहीं रहाना बाबा बाबा और बाबा एक ही याद में लौलीन रहे तो बाप ददा कहते हैं और कोई पूरशारत नहीं करो सने के सागर में समा जाओ समा ना आता है कभी कभी बच्चे सने के सागर में समाते है लेकिन थोड़ा सा समय समा या फिर बाहर निकल आते है अभी अभी कहेंगे बाबा, मिठा बाबा, प्यारा बाबा और अभी अभी बहार निकलते और बातों में लग जाते है बस स्रिप थोड़ी सी जैसे कोई डूप की लगा के निकल आता है न ऐसे सने में समाया डूप की लगाई निकल आए समाय रहो तो सने की शक्ती सबसे सहज मुक्त कर देंगी सभी बच्चों को ब्रामन जनम के आदी का अनुभो सने ने ब्रामन बनाया सने ने परिवर्तन किया अपने जनम के आदी समय का अनुभो याद है न ग्यान और योग तो मिला लेकिन सने ने आकरशित कर बाप का बनाया अगर सदा सने की शक्ती में रहो तो सदा के लिए मेनत से मुक्त हो जाएंगे वैसे भी मुक्ती वर्ष मना रहे न तो मेनत से भी मुक्त उसका सादन है सने में समाय हुए रहो सने का अनुबव सभी को है न या नहीं है अगर किसी से भी पूचेंगे कि बाप ददा से सबसे ज़्यादा स्टिंक इसका है तो सबी ने हाथ उठाया मेरा है सबने हाथ हिलाया साइलिंस का हाथ उठाओ आवाज वाला नहीं तो बाप ददा आज यही कहते है कि स्ने की शक्ती सदाकारिय में लगाओ सज है ना योग लगाते हो दे भूल जाए दे के दुनिया भूल जाए माया जिद बने जब स्ने की चत्रचाया में रहेंगे तो स्ने की चत्रचाया के अंदर माया नहीं आ सकती है स्ने के सागर के बाहर आते हो ना तो माया देख लेती है और अपना बना लेती है निकलो ही नहीं समाए रहो सने कोई भी कारिय करते हुए सने को ही सने को नहीं भूल सकता सने में खोया हुआ हर कारिय करता तो जैसे आज के दिन खोये रहे ऐसे सदा सने में नहीं रह सकते हो क्या सने सहर जी समान बना देगा क्योंकि जिसके साथ सने है उस जैसा बनना ये मुश्किल नहीं होता म्रमा बाप से दिल का प्यार है म्रमा बाप का भी बच्चों से अतीस ने है सदा एक एक बच्चे को इमर्ज कर विशिस समान बनने की सकाश देते रहते है जिसे पाश्ट जीवन में एक एक रतन को देखते हर एक रतन के मुल्य को जानते विशिस कारिय में लगाते ऐसे अभी भी एक एक रतन को विशिस रुप से विशिस्ता को कारिय में लगाने का सदा संकल पर देते रहते और हर एक के विशिस्ता की वहावा गाते रहते वहाँ मेरा अमूले रतन कई बच्चे सोसते की ब्रहमा बाप वतन में क्या करते है हम तो यह सेवा करते रहते है और ब्रहमा बाप वहाँ वतन में क्या करते है लेकिन बाप कहते है जैसे साका रूप में सदा बच्चों के साथ रहे ऐसे वतन में भी रहते है बच्चों के साथ ही रहते है अकेले नहीं रहते है बच्चों के बीना बाप को भी मज़ा नहीं आता है जैसे बच्चों को बाप के बीना कुछ सुचता नहीं ऐसे बाप को भी बच्चों के बीना और कुछ भी सुझता कुछ भी नहीं सुझता अकेले नहीं रहते हैं साथ में रहते हैं साकर में तो साथ का अनुबव साका रूप में थोड़े बच्चे कर सकते थे अब तो अवेक्त रूप में हर बच्चे के साथ जिस समय चाहे जब च हैं साथ निभाते रहते हैं जैसे चित्रों में दिखाते हैं ना उन्हों ने एक एक गोपी के साथ कृष्ण को दिखा दिया लेकिन यह इस समय का गायन है अब अवेक्त रूप में हर बच्चे के साथ जब चाहे रात को दो बजे अढ़ाए बजे है किसी भी टाइम साथ निभाते रहते हैं साकार में तो सेंटर पर चक्कर लगाना कभी कभी होता है इकलब अवेक्त रूप में तो पवित्र प्रवूति में भी चक्कर लगाते हैं बाप को काम ही क्या है बच्चों को समान बनाके साथ ले जाना यही तो काम है ना और है क्या और क्या है तो इसी में ही बीजी रहते हैं तो आज के दिन बाप दादा बच्चों को विशेस मेनत से मुक्त भव का वरदान देते हैं कोई भी कारिय करो तो डबर लाइट बनने के कारिय करो तो मेनत मनोरंजद अनुभो करेंगे क्योंकि बाप दादा को बच्चों की मेनत करना युद्ध करना हार और जित का खेले करना ये अच्छा नहीं लगता तो मुक्त वर्ष मना रहे हो ना मना रहे हो या मेनत में लगे हुए हो आज के दिन विशेश ये वर्दान याद रखना मेनत से मुक्त भव संगम युग मेनत से मुक्त होने का यूग है मोज में रहने का है अगर मेनत है तो मोज नहीं हो सकती एक ही युग परम आत्मा और आत्मों का मोज मनाने का यूग है आत्मा परमात्मा किसने का यूग है मिलन का यूग है तो द्रड़ संकल पकरो की आज से मेनत से मुक्त हो जाएंगे होंगे ना फिर ऐसे नहीं प्या तो हाथ उठाओ और वहाँ जाकर को क्या करे कैसे करे क्योंकि बाप दादा के पास हर एक बच्चे के द्रड़ संकल पकरने का पूरा फाइल है बाप दादा कभी बच्चों का फाइल देखते है बार बार द्रड़ संकल पकिया है ना जब से जनम लिया और अब तक कितने बार संकल पकिया है यह करेंगे यह करेंगे लेकिन उसको पूरा नहीं किया है, रूरियान बहुत अच्छे करते हैं, बाब दादा को भी खुश कर देते हैं, जैसे जिग्यासियों को प्रभावित कर देते हो ना, तो बाब दादा को भी प्रभावित तो कर देते हैं, लेकिन द्रड़ संकल्प का प्रभाव थोड़ा समय रहता है, आज भी सबी संकल्पतों कर रहे हैं, अभी कब तक चलता है, फाइल में कागज कब तक चलता है, बाप भी देखते रहते हैं, बच्चों का बाप समान बनना और फाइल खतम होके फाइनल हो जाएंगे, अभी तो धेर के धेर फाइल है, तो सुरिप स्ने में डूबे रहो, सु तो स्ने को फालो करना मुश्किल नहीं होता है स्ने के लिए कहते भी हो कि जास ने है वहाँ जान भी कुर्बान हो जाती है बाब दादा तो जान को कुर्बान करने के लिए नहीं कहते पुराना जान कुर्बान कर दो इसकी फाइनल डेट फिक्स करो और फंशन की डेट तो फिक्स करते हो 20 तारीक है, 24 तारीक है इसकी डेट कब फिक्स करेंगे इसकी डेट बाब दादा फिक्स करे बाब दादा कब शब्द कहते ही नहीं अब कहते है बाब दादा कब पर छोड़ता है क्या अब कहता है जो करना है वो अब करो लेकिन बाप दादा तो समर्त है ना तो समर्त के इसाब से तो अब कहेंगे बच्चे कब की आदत में हीरे हुए है इसलिए बाप दादा बच्चों को कहते है कि यह डेट कब फिक्स करेंगे आप भी कब कहते है ना तो बाप भी कब कब कहते हैं, अभी समय प्रमान सब को बेहत के वेरागी उरुती में जाना ही होगा, लेकिन बाप दादा समझते हैं कि बच्चों का समय शिक्षक नहीं बने, जब बाप शिक्षक है तो समय पर बनना यह समय को शिक्षक बनाना है, उसमे मार्स कम हो जाती है, अबी भी कई बच्चे कहते समय सिखा देगा समय बदल देगा समय के अनुसार तो सारे विश्व की आत्मे बदलेगी लेकिन आप बच्चे समय का इंतजार नहीं करो समय को शिक्षक नहीं बनाओ आप विश्व के शिक्षक के मास्टर विश्व शिक्षक हो रचता हो समय रचना है तो है रचता आत्मे रचना को शिक्षक नहीं बनाओ ब्रह्मा बाप ने समय को शिक्षक नहीं बनाया बेहत का वेराग्या आदी से अंतत करहा आदे में देखा इतना तन लगाया, मन लगाया, धन लगाया, लेकिन जरा भी लगाओ नहीं रहा, तन के लिए सदा नेचरल बोल यही रहा, बाबा का रत है, मेरा शरीर है, नहीं, बाबा का रत है, बाबा के रत को खिलाता हूँ, मैं खाता हूँ, नहीं, तन से भी बेहत का वेराग्य मन तो मनमना भहुत आही धन भी लगाया लेकिन कभी यह संकल पर भी नहीं आया कि मेरा धन लग रहा है कभी वर्लन नहीं किया कि मेरा धन लग रहा है या मैंने धन लगाया है बाबा का भंडारा है भोलेना का भंडारा है धन को मेरा समझ कर परसनल अपने प्रती एक रूपे की चीज भी यूज नहीं की कन्याओ माताओ की जिम्मेवरी है कन्याओ माताओ को वील किया मेरा पन नहीं मेरा पन नहीं समय स्वास अपने प्रती नहीं उससे भी बेहत के वेरागीर है इतना सब कुछ प्रकुर्ती दासी होते हुए भी कोई एक्ष्ट्रा साधन यूज नहीं किया सदा साधारन लाइप में रहे कोई पेशल चीज अपने कारिय में नहीं लगाई वस्तर तक एक ही प्रकार के वस्तर अंतर तक रहे चेंज नहीं किया बच्चों के लिए मकान बनाए लेकिन सुयम यूज नहीं किया बच्चों के कहने पर भी सुनते हुए उपराम रहे सदा बच्चों का सने देखते हुए भी यने शब्दरे की सब बच्चों के लिए है तो इसको कहा जाता है बेहत की वेराग्य वुरुती प्रतिक्ष जीवन में रही अन्त में देखो बच्चे सामने है हाथ पकड़ा हुआ है लेकिन लगा रहा भेयत की वेराग्य उरुतिस नहीं बच्चे अन्यन्य बच्चे सामने होते हुए भी सामने होते हुए फिर भी भेयत का वेराग्य रहा सेकंड में उपराम वृत्ति का बेहत के वेराग्य का सबुत देखा एक की लगन सेवा सेवा और सेवा और सबी बातों से उपराम इसको कहा जाता है बेहत का वेराग्य अभी समय प्रमान बेहत के वेराग्य वृत्ति को इमर्ज करो बिना बेहत के वेराग्य वृत्ति के अलो फादर करो, साकार में ब्रह्मा बाप रहा, मीराकर की तो बात छोड़ो, साकार में सर्व प्राप्ति का साधन होते हुए, सर्व बच्चों की जिम्मेवारी होते हुए, सरकम्ट्रांस समश्य आते हुए, पास हो गए ना, पास भीत ओनर का सर्टिपिकेट ले लिया, वि बेहत की वेराग्य वृत्ति, अभी सुक्ष्मा सोने के जंजिर के लगाओ, सोने के जंजिर के लगाओ, बहुत महिन सुक्ष्मा लगाओ बहुत है, कई बच्चे तो लगाओ को समस्ते भी नहीं है, कि यह लगाओ है, समस्ते यह तो होता ही है, यह तो चलता ही है, मुक तो होना है नहीं लेकिन ऐसे तो चलता ही है अने प्रकार के लगाओ बेहत के वेराग्य बनने नहीं देते हैं चाहना है बने संकलपा भी करते हैं बनना ही है लेकिन चाहना और करना दोनों का बैलेंस नहीं है चाहना जादा है करना कम है करना ही है यह वेराग्य उरुती अभी इम मर्ज होती है फिर मर्ज हो जाती है समय तो करेगा ही लेकिन पासपित ओनर नहीं बन सकते पास होंगे लेकिन पासपित ओनर नहीं समय की रफ्तार तेज है पुरशार्ट की रफ्तार कम है मोटा मोटा पुरशार्ट तो है लेकिन सुक्ष्मर लगाओं में बंद जाते है बाद देंगे या ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे अभी समय प्रमान लगाओ मुक्त बेहत के वेरागी बनो मन से वेराग्य हो प्रोग्राम प्रमान वेराग्य जो आता है वो अलब कालका होता है चेक करो अपने सुक्ष में लगाओ को मोटी मोटी बाते अभी खतम मालुम नहीं पड़ते, चेक करो, अच्ची तरह से चेक करो, संपुर्नता के दरपन से लगाओ को चेक करो, एई ब्रह्मा बाप के समुर्ती दिवस की गिप्ट, ब्रह्मा बाप को दो, प्यार है ना, तो प्यार में क्या किया जाता है, गिप्ट देते हैं, तो यह गिप्ट छोड़ो, सब किनारे छोड़ो, मुक्त हो जाओ, बाब ददा खुश भी होते है कि बच्चों में उमंग उस्सा उपता है, बहुत अच्चे अच्चे सो उन्नति के संकल्पी करते है, अभी उन संकल्पों को करके दिखाओ, अच्चा, आज वीशिस टीचर का संगटा निखट हुआ है, सेवा का रिटन यहां उस्सो रखा जाता है, बाब ददा खुश होते कि बच्चों क्यों सेवा का फल मिल गरहा है ना, बच्चों को सेवा का फल मिल रहा है, वा मना रहे है, खा रहे है, सेवा में नंबर वार सपल रहे है और रहते रहेंगे, अच्चा, चारों औ और देश विदिस के सने में समाए हुए सने बच्चों को, सदा बाप के सने के सागर में समाए हुए रहने वाले अतिसमीप आत्माओं को, सदा ब्रह्मा बाप की वुशेस्ता को सोयम में धारन करने वाली स्रिष्टा आत्माओं को, सदा मेनत मुक्त हो, मोज में रहने वाली परमात्म प्यार में उड़ने वाली आत्माओं को, बाप समन बनने के संकल पको साकर में लाने वाले ऐसे दिलाराम बाप के दिल में समाए हुए बच्चों को, विशिस आज के दिन ब्रमा बाप की पदम पदम गुना, याद प्यार स्फिकार हो। बाप दादा तो सदा बच्चों के दिल में रहता है ना, बाप दादा तो सदा बच्चों के दिल में रहता है, वतन में रहते भी बच्चों के दिल में रहते हैं, तो ऐसे दिल में समाने वाले बच्चों को बाप दादा किस नेके मोतियों की थालिया भर भर कर याद प्यार और नमस्ते प्रकाश है विर्त अंदकार है इसलिए ग्यानी तु आत्म माना हर संकल पर उपी बीज समर्थ हो जिनके संकल पर समर्थ है उनकी वानी करम सबंद सजी समर्थ हो जाता है स्लोगन है सूर्य वंश में जाना है तो योगी बनो योद्दे नहीं सुर्य वंश में जाना है तो योगी बनो योद्धे नहीं अवेक्ती साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिष्टा स्तिती का अनुभो करो डबल जिम्मेवारी होते भी डबल लाइट रहो डबल लाइट रहने से लोकिक जिम्मेवारी कभी थकाएगी नहीं क्योंकि हिष्ट्री हो क्योंकि ट्रस्टी हो ट्रस्टी को क्या थकावट अपनी ग्रस्ती अपनी प्रवुर्ती समझेंगे तो बोज है अपना है ही नहीं तो बोज किस बात का बिलकुल नियारे और प्यारे बालक सो मालिक ओम शन्दि